नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आज आपके लिए इसमें इस वीडियो में history का प्रैक्टिस सेट पेपर लेकर आया हूं। एग्जाम की डेट आ गई है, आप सभी ने तैयारी शुरू कर दी होगी। एनटीपीसी ग्रुप डी के जो एग्जाम लास्ट ईयर हुए हैं, अगर आपने पुराने पेपर देखे होंगे तो आपने ये ज़रूर देखा होगा कि history के सिलेबस से एनटीपीसी और ग्रुप डी में पाँच से छः नंबर के क्वेश्चन पूछे गए हैं। इस वीडियो में मैं 30 क्वेश्चंस लेकर आया हूं और पासिंग स्कोर 50% है। ये सारे क्वेश्चंस ग्रुप डी सीबीटी वन और एनटीपीसी सीबीटी वन के हैं। क्या आपसे ये क्वेश्चन बनते हैं? तो चलिए वीडियो सॉल्व करेंगे एक चैंपियन की तरह और पूरा प्रैक्टिस सेट पेपर लगाने के बाद देखिए क्या आप 50% स्कोर गेन कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियो। लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न को फॉलो करते हुए एक टाइमर भी मिला है आपके लिए, पाँच सेकंड का समय मिलेगा हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। याद रखिएगा, अगर अभी पूरा नहीं किया तो जिंदगी में कभी पूरा नहीं होगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? क्या उत्तर हो जाएगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी जी ने की थी। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया था, उस शासक का नाम क्या है? राइट आंसर क्या हो सकता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर का त्याग कर दिया था, वह शासक था Chandragupta Maurya. Option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। तराइन का जो प्रथम युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, वह युद्ध किसके किसके बीच में लड़ा गया था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो तराइन का जो पहला युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, वो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के बीच में लड़ा गया था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है option number B. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किसने किया था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो राइट आंसर है बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक करके स्वतंत्र मुर्शिद कुली खान ने किया। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो विधवा पुनर्विवाह कानून अठारह सौ छप्पन, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है अठारह सौ छप्पन में बना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? क्या उत्तर होगा बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति अठारह ईस्वी के बाद, अर्थात ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है अठारह ईस्वी के बाद अपनाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इंग्लैंड में गृह युद्ध जो है सात वर्षों तक चला था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। आर्य भारत में कहां से आए थे? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो आर्य भारत में सेंट्रल एशिया, केंद्रीय एशिया से आए थे। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है केंद्रीय एशिया से आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो रामायण और महाभारत की रचना आर्य अवधि में हुई थी। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है आर्य अवधि में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो गुप्त समाज की स्थापना ऑप्शन के हिसाब से चंद्रगुप्त, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है चंद्रगुप्त इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके किसके बीच में हुई थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पानीपत की जो दूसरी लड़ाई थी वो बेगम खान और हेमू के बीच में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। बेगम खान और हेमू के बीच में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। मोहम्मद गौरी कहां का शासक था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मोहम्मद गौरी जो है अफगानिस्तान का शासक था। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। मस्तानी किस शासक की प्रेयसी थी? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मस्तानी जो है बाजीराव पेशवा की प्रेयसी थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा खिलजी। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए थे बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो मुगल काल में अंग्रेजों ने सर्वप्रथम सूरत में अपने कारखाने स्थापित किए थे। Right answer option number D. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। पहली सहायक संधि इनमें से कौन सी थी? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पहली सहायक संधि निजाम के साथ हुई थी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कर्नाटक संगीत का पितामह पुरंदर दास जी को कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां से उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत आया था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत आया था? तो ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में चीनी यात्री भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से इन चार ऑप्शन में से मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से पुकारा जाता है? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इन चार ऑप्शन में से प्रिंस ऑफ बिल्डर्स शाहजहां को कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। सिख समुदाय के अंतिम गुरु कौन थे बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सिख समुदाय के अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह जी थे। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर अगला प्रश्न। कुचिपुड़ी नृत्य कहां आरंभ हुआ था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कुचिपुड़ी नृत्य जो है आंध्र प्रदेश में आरंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो चित्रकला की गांधार शैली का सूत्रपात महायान संप्रदाय के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार उस्ताद ईसा था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। बौद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना जाता है? क्या उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए?
चलिए देखते हैं। तो बौद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार कल्कि को माना जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? क्या उत्तर होगा बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सम्राट अकबर ने पंच महल का निर्माण, कौन से महल का निर्माण? पंच महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। कुतुब कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो कुतुब मीनार के पास में स्थित लौह स्तंभ जो है चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने किस समाज की स्थापना की थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना की थी। राइट आंसर है option number B. Next question देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने इबादत खाना बनाया है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो इबादत खाना किसने बनाया है? तो अकबर ने बनाया है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत की प्रथम महिला शासक कौन बनी? बतलाइए क्या उत्तर होगा। चलिए देखते हैं। तो भारत की पहली महिला शासक कौन बनी? तो राइट आंसर हो जाएगा option number B Razia Begum. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। टीपू सुल्तान कहां का शासक था? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो टीपू सुल्तान मैसूर का शासक था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। तो ये था आपका स्कोरिंग history का प्रैक्टिस सेट पेपर। क्या स्कोर रहा आपका? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप अपना स्कोर जरूर बताइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। चैनल पर टाइमिंग जो है वीडियो अपलोड होने की, ये आपके लिए टाइमिंग 6 बजे, 10 बजे, शाम को 7 बजे और रात में 10 बजे है। आप इस समय वीडियोस देख सकते हैं। इससे पहले वाले वीडियोस अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या आप हमें कमेंट करके लिंक ले सकते हैं, हम आपके कमेंट पर लिंक शेयर कर देंगे। आपका स्कोर क्या रहा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। रोज सुबह 7 बजे और रात में 8 बजे जीके की लाइव क्लास होती है चैनल पर। अगर आप लाइव क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज़रूर आइए, लाइव क्लास में भी हम आपके लिए जीके लाइव पढ़ाते हैं। तो क्या रहा स्कोर ज़रूर बताइएगा। अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जल्द ही आपका सिलेक्शन हो जाए यही शुभकामनाएं हैं हमारी। बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।